इस लेसन में हम लोग डिस्कस करेंगे assets कैसे क्रिएट किए जाते हैं और icons का इफ़ेक्टिव इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। तो इन टेक्स्ट को थोड़ा सा मूव कर लेते हैं। इसकी मैं एक और कॉपी जनरेट कर सकता हूँ। मज़ीद हम अपना इसमें जो नेक्स्ट वर्जन है, जैसा कि इसको हम कह देते हैं कि स्टेप वन, ठीक है, और इसको कह देते हैं स्टेप टू, राइट। तो इसमें हम लोग icons को प्लेस करेंगे और अपने assets क्रिएट करेंगे। सो, अब icons कहाँ पे प्लेस किए जा सकते हैं? अगर हम इस स्पेसिफिक स्क्रीन की बात करें तो ये जो आपको टेक्स्ट फील्ड्स नज़र आ रही हैं, इसके जो कंटेंट है इसके पीछे हम एक icon प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे नाम है तो पीछे एक प्रोफाइल इमेज जैसा icon प्लेस किया जा सकता है, फ़ोन नंबर के पीछे एक फ़ोन प्लेस किया जा सकता है, ताकि थोड़ा मज़ीद जो कंटेंट है वो इंटरेस्टिंग हो जाए। तो बजाय कि हम इन स्क्रीन्स के ऊपर इस तरह के icons प्लेस करें जो कि सिर्फ कॉन्सेप्ट था, so this doesn't make sense. तो हम कोशिश करेंगे कि उन icons को इस्तेमाल किया जाए जो कि हमने अपने एक्चुअल डिज़ाइन में यूज़ करना है। तो उसके लिए I will recommend कि आप दोबारा से वापस मटीरियल डॉट आई ओ वाली वेबसाइट पे जाएं और यहाँ से जाके गेट टू द रिसोर्सेज, और ये आपके पास हैं icons, ठीक है जी। सो मेरे पास मटीरियल डिज़ाइन icons ओपन है और यहाँ से जाके आप मल्टीपल icons को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, that is going to be the profile, और देखते हैं कि हमारे पास आ, किस तरह के रिजल्ट्स आते हैं। तो यहाँ से कोई icon चूज़ कर लेते हैं, and I think this icon with the name person will work for us. तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। इसको आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं? ये आपके पास एक बटन है कि आप S V G twenty four pixels के अंदर इसको डाउनलोड करें। सो मैं इसको डेस्कटॉप पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ कि this is going to be the icons, और मैं इसको सेव कर लेता हूँ, ठीक है। इसको कहते हैं जी शो इन फाइंडर, और अपनी XD फाइल में जाके इसको ड्रैग कर लेते हैं, ठीक है जी। और इसको मैंने ड्रैग किया और यहाँ पे प्लेस कर दिया। इस नाम को थोड़ा सा मज़ीद एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। और इसी तरह से हम अपने फ़ोन नंबर का icon भी वहाँ से लेकर आते हैं। सो दोबारा वापस जाते हैं और यहाँ पे जाके टाइप करते हैं फ़ोन, और यहाँ से जो icon आपको ज़्यादा सूटेबल लगता है, जैसा कि मुझे यहाँ पे icon है with the name phone underscore enabled, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसको हम लोग यूज़ करेंगे अपने डिज़ाइन के अंदर, ठीक है। सेम तरीका है, मैं दोबारा से इसको शो इन फाइंडर कर रहा हूँ, XD ओपन कर रहा हूँ और यहाँ से इसको ड्रैग करके ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। और इसको यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं।
So this is how you can place the icons. अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है that how to create the assets और इसके क्या बेनिफिट्स हैं, ठीक है जी। तो assets के लिए जैसा कि हमने यहाँ पे कुछ icons का इस्तेमाल किया, कुछ टेक्स्ट फील्ड्स का इस्तेमाल किया और एक बटन को इस्तेमाल किया, तो हम इनके assets क्रिएट करेंगे। So how we are going to create the assets, मैं इन सब को ग्रुप कर रहा हूँ, ठीक है। सेलेक्ट किया, यहाँ से ग्रुप किया और उसके बाद यहाँ पे अगर आप बॉटम पे देखें तो आपको तीन चीज़ें नज़र आएंगी। The first one is the assets, the second one is the layers और थर्ड वन हमारे पास है प्लगइन्स। तो assets को ओपन करते हैं और इसकी सिलेक्शन के बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको एक सेक्शन नज़र आएगा कंपोनेंट्स का, ठीक है। तो इसको मैं एज अ कंपोनेंट के तौर पे ऐड कर दूंगा और इसको हम नाम एक दे देंगे टेक्स्ट फील्ड, ठीक है जी। इसका फ़ायदा ये है कि हम अपने डिज़ाइन के अंदर ओवरऑल, अब देखिए हमने अपने बाकी डिज़ाइन के अंदर अगर कहीं और भी टेक्स्ट फील्ड का इस्तेमाल करना है तो हम सिंपल और सिंपल यहाँ से कंपोनेंट को ड्रैग करेंगे और यहाँ पे प्लेस करेंगे और उसको हम एडिट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे प्लेस कर सकता हूँ कि चूज़ पर्पस, ठीक है, और अपने इस icon को रिप्लेस कर सकता हूँ। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक करके मैं कहता हूँ जी एडिट मेन कंपोनेंट, ठीक है, और मैं कंपोनेंट का जो कलर है वो चेंज कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल ये जो आपको इसकी बाउंड्री नज़र आ रही है, मैं डबल क्लिक करता हूँ इसके ऊपर, इसकी बाउंड्री को जो सॉलिड है उसको हम, जो ट्रांसपेरेंसी थी उसको हमने बिल्कुल सॉलिड कर दिया और जो कंपोनेंट हमने यूज़ किया था इसमें से यहाँ पे देखिए उसने वही चेंज इसके ऊपर भी अप्लाई कर दिया, क्योंकि this is the child component and this is the parent component. अब इसके बाद हम जो भी नया कंपोनेंट लेके आएंगे उसमें आपको वो चेंज नज़र आएगा, ठीक है। तो इसका ये फ़ायदा है कि अगर आपके पास 50 या 100 से ज़्यादा स्क्रीन्स हैं और आप उसमें कोई चेंज करना चाहते हैं तो अगर तो आपने पेरेंट कंपोनेंट क्रिएट किया होगा और आपने उससे बाकी चाइल्ड कंपोनेंट जनरेट किए तो आप एक जगह से जाके वो चेंज अप्लाई कर सकते हैं। Otherwise you will have to spend a lot of time and you will have to go on every individual screen to make the change. So this is how it is very important to create the components. बिल्कुल इसी तरह icons के साथ भी ऐसे ही है। तो फ़िलहाल मैं इसको डिलीट कर लेता हूँ और यहाँ से जो icon है हम इसका कंपोनेंट जनरेट कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट किया और कंपोनेंट्स पे क्लिक किया और यहाँ से अगर आप इसको कोई अगर नाम देना चाहते हैं आप इसको नाम दे सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही हम इस जो icon है इसका भी एक कंपोनेंट यहाँ पे जनरेट कर लेते हैं, ठीक है। और बिल्कुल ऐसे ही जो बटन है मैं इसको ग्रुप कर रहा हूँ और मैं इसको भी इसमें ऐड कर लेता हूँ and that is going to be our button, ठीक है।
इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं that is going to be the character styles. इसको भी हम कोशिश करेंगे अपने assets में ऐड करते जाएं। तो जो मेन हेडिंग है फॉर एग्जांपल वो हम यूज़ कर रहे हैं रोबोटो, और उसका साइज़ है 45 और उसका जो स्टाइल है वो है बोल्ड। और हम चाहते हैं कि हम थ्रू आउट द डिज़ाइन जब भी हेडिंग्स को इस्तेमाल करें तो उसका साइज़ यही होना चाहिए, उसका स्टाइल भी यही होना चाहिए और उसका जो टाइप फेस है वो भी यही होना चाहिए। तो मैंने इस पर क्लिक किया और करेक्टर स्टाइल्स में जाके मैंने इसको स्टाइल के तौर पे ऐड कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे हम उसको नाम दे सकते हैं this is the main heading, ठीक है। और ये जो नीचे टेक्स्ट है अगर आप चाहते हैं कि ये भी रिपीट हो, इसको भी हम करेक्टर स्टाइल्स में ऐड कर लेते हैं and that is going to be the sub heading. और अब नेक्स्ट स्क्रीन की तरफ मूव करते हैं और कोशिश करेंगे कि यहाँ पे, यहाँ से अगर कोई assets इस्तेमाल हो सकते हैं तो हम उन assets का इस्तेमाल करेंगे। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारे पास ये है कि उसको ओटीपी जो कोड है वो रिसीव होगा फ़ोन नंबर के ऊपर और वो यहाँ पे एंटर करेगा। तो नेक्स्ट स्क्रीन हमारे पास है जी दिस वन, और यहाँ पे हमें बटन चाहिए, तो बटन को सिर्फ और सिर्फ हम ओके अच्छा मज़ीद आपको समझाने के लिए मैं इस कंटेंट को डिलीट कर रहा हूँ, ये जितना कंटेंट है, और यहाँ से हम कंपोनेंट्स को यूज़ करेंगे। तो इसके ऊपर हमें बटन भी चाहिए, ठीक है, और हमें टेक्स्ट फील्ड भी चाहिए, लेकिन हम उसको बाद में एडिट कर लेते हैं। तो इसको मैं यहाँ से फ़िलहाल अनग्रुप कर लेता हूँ, इसको भी अनग्रुप कर लेता हूँ, ठीक है। We do not need this one, we do not need this one, और इसको हम लोग इस ग्रिड के अकॉर्डिंगली सेट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे वो वन टाइम पासवर्ड एंटर करेगा, ठीक है। और इसका जो टेक्स्ट है उसको चेंज कर लेते हैं, दैट वेरीफाई नंबर, ठीक है, इसको इसके अकॉर्डिंगली प्लेस कर लेते हैं, ठीक है जी। और यहाँ पे हम कोई सब हेडिंग ऐड करते हैं, तो सब हेडिंग हमने यहाँ पे ऑलरेडी लिखी हुई है, उसको अपने assets में ऐड किया हुआ है। तो टेक्स्ट लेते हैं, यहाँ पे राइट करते हैं, that is going to be के the OTP has been sent to your phone number, please enter the code below and verify number, ठीक है। तो इसको हमने इस स्टाइल में प्रेजेंट करना है, तो सिंपल इसको मैंने सेलेक्ट किया और अपने करेक्टर स्टाइल्स में जाके इस सब हेडिंग वाले सेक्शन पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो वही स्टाइल उसने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। तो इसको भी हम एरिया टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देंगे और we will place it in the middle, ठीक है जी। और मज़ीद अगर हम स्क्रीन को देखें तो इसमें मज़ीद क्या चीज़ आ सकती है, इसमें मज़ीद ये आ सकता है कि डिडंट रिसीव कोड, और नीचे हम उसको एक बटन दे सकते हैं कि रीसेंड द कोड, ठीक है, या उसको एक लिंक दे सकते हैं। सो रीसेंड, इसको हम यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, इसको यहाँ से अंडरलाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसको नीचे प्लेस कर लेते हैं। अगर आप इसको ऊपर प्लेस करना चाहें तो आप इसको इसके नीचे भी प्लेस कर सकते हैं या बिल्कुल बटन के नीचे प्लेस कर सकते हैं। So it's all up to you. तो हम ये सारी चीज़ें यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। तो अगर आप यहाँ पे कोई हेडिंग भी प्लेस करना चाह रहे हैं तो आप हेडिंग भी प्लेस कर सकते हैं। सो सिंपल इसको कॉपी करें, यहाँ पे पेस्ट करें और ऊपर आप कोई भी एक हेडिंग दे सकते हैं। तो this is the benefit for creating the assets, for creating the components, character styles. आप जो भी डिज़ाइन बनाएं कोशिश करें कि हाई फिडेलिटी के अंदर ही इन चीज़ों को एडजस्ट करते जाएं, ताकि इन केस आपका डिज़ाइन फाइनल होता जाता है तो आपको दोबारा से इन चीज़ों पे काम ना करना पड़े। So this is all about the assets. See you in the next lesson. Thank you so much.